Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि इतिहास होता क्या है, इतिहास के जो स्रोत होते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे और प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, इनमें क्या-क्या अंतर होता है, इन सारी चीज़ों को आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं हिस्ट्री को। तो जो हिस्ट्री है, इतिहासकारों ने इतिहास को तीन भागों में बांट रखा है ताकि पढ़ने में सहूलियत हो, इस वजह से। तो पहले प्राचीन भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास और आधुनिक भारत का इतिहास। तो इस वीडियो में हम स्टार्ट कर रहे हैं प्राचीन भारत का इतिहास। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि इतिहास क्या होता है। इतिहास यानी कि जो घटनाएँ घटित हो चुकी है उन्हीं के बारे में हम इतिहास जो ये विषय है उसमें पढ़ते हैं। तो इतिहास का जो मतलब होता है वो होता है अतीत का अध्ययन, यानी कि अतीत का अध्ययन करना, यानी कि स्टडी ऑफ द पास्ट. हमारे भूतकाल में यानी कि जो हमारे पास्ट में जो भी घटनाएँ हैं घटित हो चुकी है उनके बारे में हम क्या करते हैं, इसमें अध्ययन करते हैं। तो इतिहास जो शब्द है ये ग्रीक शब्द हिस्टोरिया से लिया गया है। ग्रीक एक शब्द है हिस्टोरिया, जिसका अर्थ होता है अन्वेषण करना, यानी कि इंक्वायरी करना या रिसर्च करना। तो यहाँ से ये शब्द लिया गया है हिस्टोरिया, और वही आगे बन के हिस्ट्री बना, जिसका हिंदी रूपांतरण इतिहास होता है। तो इतिहास के जनक के रूप में जाना जाता है हेरोडोट्स को। आप सभी को पता होगा कि जो हेरोडोट्स हैं उनको इतिहास के जनक के नाम से जाना जाता है। तो इसके बाद हम स्टार्ट करते हैं प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत। तो जो ये स्रोत हैं, आखिर हमें कैसे पता चलता है कि कौन सी घटनाएँ कब घटित हुई, कैसे वो घटनाएँ घटित हुई है, कोई उनका सोर्स होगा, तो उन्हीं सोर्सेस के बारे में हम पढ़ रहे हैं। इन्हीं सोर्सेस के द्वारा हिस्ट्री का निर्माण किया जाता है। तो प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत को हम देखें तो इन्हें हम दो भागों में बांट सकते हैं। एक हम ले सकते हैं पुरातात्विक स्रोत, यानी कि जो आर्कियोलॉजिकल सोर्सेस होते हैं, जिनका पता हमें आर्कियोलॉजी से पता चलता है, पुरातत्व से पता चलता है। और एक है साहित्यिक स्रोत, जो किताबें लिखी गई, जो उस टाइम पे साहित्य लिखे गए, उनसे हमें हमारे इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। तो हमने क्या किया, इतिहास को दो भागों में बांटा, पुरातात्विक स्रोत और साहित्यिक स्रोत। तो पुरातात्विक स्रोतों के अंतर्गत भी हम कई चीज़ों को ले सकते हैं, जैसे है अभिलेख, इंस्क्रिप्शन। कोई अभिलेख राजा के द्वारा कब उत्कीर्ण किया गया, मतलब राजा ने उसे कब खुदवाया, तो उस अभिलेख से हमें राजा के बारे में पता चल जाता है, या वहाँ का जो शासक होगा उसके बारे में हमें पता चल जाता है, वहाँ का समाज के बारे में हमें पता चल जाता है, वहाँ की जो सोसाइटी थी उसके बारे में, वहाँ का जो आर्ट एंड कल्चर है उसके बारे में हमें अभिलेखों से पता चल जाता है। स्मारक और भवन, यहाँ से भी हमें वहाँ की वास्तुकला का पता चल जाता है, आर्किटेक्ट का पता चल जाता है, आर्किटेक्चर कैसा था उस टाइम का, इसका हमें पता चल जाता है। राजा गरीब था, अमीर था, कैसा था, वहाँ की अर्थव्यवस्था कैसी थी, इकोनॉमी कैसी थी, उन चीज़ों के बारे में भी हमें स्मारक और भवन से पता चल जाता है। ठीक इसी प्रकार जो सिक्के होते हैं, कॉइन्स होते हैं, उनके द्वारा भी हमें राजा के बारे में जानकारी प्राप्त हो जाती है। जैसे कोई राजा सोने का सिक्का जारी कर रहा है, मतलब उस राजा की जो स्थिति होगी, आर्थिक स्थिति होगी, वो काफ़ी अच्छी होगी। कोई अगर पीतल का सिक्का चला रहा है, कोई चांदी का सिक्का चला रहा है, तो उसके द्वारा हमें राजा की अर्थव्यवस्था के बारे में पता चल जाता है, उसकी इकोनॉमिक कंडीशन कैसी है, वो चीज़ें हमें पता चल जाती है। फिर मूर्तियाँ हैं, मूर्तियों से हमें वहाँ के वास्तुकला के बारे में पता चल जाता है, चित्रकला से हमें राजा के बारे में पता चल जाता है, या जो मुहरें हैं उससे हमें पूरे साम्राज्य के बारे में पता चल जाता है कि जो ट्रेड है राजा का कहाँ से कहाँ तक हुआ करता था। तो ये सारी चीज़ें हैं पुरातात्विक स्रोत, जहाँ से हमें हमारे प्राचीन भारत के इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त हो जाती है। फिर आता है हमारा साहित्यिक स्रोत, इसे हम लिटरेरी सोर्सेज के नाम से भी जानते हैं, लिटरेरी सोर्सेस हम इसे बोलते हैं। तो लिटरेरी सोर्सेस को हम दो भागों में बांट सकते हैं, जैसे एक जो हमारे इंडियन साहित्य हो गए, इंडियन लिटरेचर हो गए, और एक फॉरेन लिटरेचर, यानी कि जो विदेशी साहित्य हैं। विदेशों के कुछ यात्री थे, वो भारत में आए, उन्होंने जो कुछ भी भारत में देखा उन्होंने उसे एज it is अपनी बुक में लिख दिया, एज it is या थोड़ा तोड़ मरोड़ के उन्होंने भारत के बारे में लिख दिया, या जिस राजा के वो दरबार में आए उस राजा के बारे में उन्होंने लिख दिया। तो ये साहित्यिक स्रोत होते हैं। जैसे हमारे भारतीय साहित्य हैं, उनमें हम ले सकते हैं धार्मिक साहित्य को। तो जो धार्मिक साहित्य हैं वह है ब्राह्मण साहित्य, बौद्ध साहित्य और जैन साहित्य। तो इनसे हमें हमारे प्राचीन भारत के इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। बौद्ध साहित्य हो गया, जैसे अंगुत्तर निकाय हो गया, जैन ग्रंथ हो गया। तो ये कई सारे ग्रंथ हैं जहाँ से हमें हमारे इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। जैसे वेद हो गए, वेदांत हो गए, आरण्यक हो गए। फिर आते हैं हम संगम साहित्य पे। तो संगम साहित्य से हमें उस टाइम का जो साउथ था, दक्षिण भारत था, वहाँ की जानकारी प्राप्त होती है। जैसे शिल्पाधिकारम एक वहाँ का ग्रंथ है, मणिमेखलई है आदि। तो इन सारी चीज़ों से, यानी कि जो संगम साहित्य है, उससे हमें वहाँ के समाज के बारे में, अर्थव्यवस्था के बारे में, वहाँ के लोग कैसे थे, वहाँ का रहन सहन कैसा था, राजा कैसा था, इन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। फिर एक होता है धर्मनिरपेक्ष साहित्य, यानी कि एक ऐसे साहित्य होते हैं जिनका धर्म से कोई लेना देना नहीं होता है, बल्कि ये हमें वहाँ के जो राजा है, राजा के बारे में बताता है। जैसे जैसे अर्थशास्त्र है, तो अर्थशास्त्र को किसने लिखा था? कौटिल्य ने लिखा था। तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र से हमें शासन प्रशासन के बारे में जानकारी प्राप्त होती है, राजा के बारे में जानकारी प्राप्त होती है, राजा के कितने अंग हैं उसके बारे में भी हमें जानकारी प्राप्त होती है। इसी तरह से जो कल कल्हण है, तो कल्हण ने राजतरंगिणी नामक एक पुस्तक लिखी, उसके उससे हमें उस टाइम के कश्मीर के बारे में जानकारी प्राप्त होती है।
इसी तरह से जो विदेशी यात्री हैं, जैसे रोम और यूनान के लेखक हो गए, जैसे मेगास्थनीज हो गया, टॉलमी हो गया, हेरोडोट्स हो गया, नियारकस हो गया, तो ये जब भारत में आए, जिस राजा के दरबार में ये रहे, राजा के बारे में उन्होंने लिखा, इन्होंने ट्रेवल किया एक जगह से दूसरे जगह, तो इन्होंने रास्ते में जो भी चीज़ें देखी उसके बारे में इन्होंने अपने यात्रा वृत्तांतों में लिखा। जैसे चीनी लेखक हैं फाहियान, ह्वेनसांग, इत्सिंग, तो इन्होंने भी वही किया, मतलब कि लिखे लिखी जानकारी यहाँ के बारे में। उसी प्रकार जो अरबी लेखक हैं, अल सुलेमान हो गया, अल मसूदी हो गया, इब्न बतूता हो गया। अब दोस्तों हम जानते हैं प्राग ऐतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और जो ऐतिहासिक काल है, इनमें क्या डिफरेंस होता है, इनका क्या मतलब होता है। जैसे प्री हिस्टोरिक पीरियड हो गया, प्रोटो हिस्ट्री हो गया या हिस्टोरिक पीरियड हो गया। तो प्राग ऐतिहासिक काल जिसे हम प्री हिस्ट्री के नाम से भी जानते हैं, आद्य ऐतिहासिक काल इन्हें हम प्रोटो हिस्ट्री के नाम से जानते हैं, और जो ऐतिहासिक काल है उसे हम हिस्ट्री के नाम से जानते हैं। तो जो प्राग ऐतिहासिक काल है, यहाँ के यहाँ की विशेषता यह होती है कि यहाँ से हमें कुछ भी लिखित साक्ष्य प्राप्त नहीं होता है। जैसे पाषाण काल है, तो पाषाण काल को भी तीन भागों में बांटा जाता है, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। तो प्राग ऐतिहासिक काल से हमें कोई भी रिटर्न एविडेंसेस नहीं मिले हैं, बल्कि यहाँ की जो जानकारी होती है वो हम स्टोन से प्राप्त करते हैं या वहाँ का कोई पुरातात्विक स्रोत होता है उससे हम जानकारी प्राप्त करते हैं, या जैसे ताम्रकाल हो गया, तो ये प्राग ऐतिहासिक काल में आता है, यहाँ से हमें कोई भी लिखित साक्ष्य नहीं मिलता है। उसके बाद हम आ जाते हैं आद्य ऐतिहासिक काल में, जिसे हम प्रोटो हिस्ट्री के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमें लिपि तो मिलती है, लेकिन ऐसी लिपि हमें मिलती है जिसको हम पढ़ नहीं सकते हैं या अब तक वो लिपि पढ़ी नहीं गई है। जैसे हड़प्पा सभ्यता है, इंडस वैली सिविलाइजेशन है, तो यहाँ की जो लिपि है उसको हम देख तो सकते हैं लेकिन पढ़ नहीं सकते हैं, क्योंकि यहाँ की लिपि चित्रात्मक लिपि है। तो इस लिपि को हम पढ़ सकते हैं, मतलब लिपि को हम देख सकते हैं लेकिन पढ़ नहीं सकते हैं। मतलब यहाँ से हमें लिपि मिली है लेकिन पढ़ नहीं सकते हैं। इसी तरह से जो ऐतिहासिक काल है, यहाँ से हमें लिपि भी मिलती है और इस लिपि को हम पढ़ भी सकते हैं। जैसे वैदिक साहित्य हो गए या उस टाइम के जो साहित्य थे जिनको हम पढ़ भी सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें।